गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्या किया था, देखा था कि किस तरह से हम लोग अपने सर्वर को मैनेज कर सकते हैं। हमने कई टेक्निक्स देखी थी सर्वर को मैनेज करने की, और आप लोगों ने अगर ये playlist एक्सेस नहीं करी है इसको भी एक्सेस कर लेना। और मैंने आपको ये गाइड्स कैसे एक्सेस करना है इसका भी तरीका बता दिया कि आपको गूगल पे क्या डालना है कि आपको एक गाइड मिल जाए। ये काफ़ी पॉपुलर गाइड्स होती हैं DigitalOcean की, तो आप थोड़ा बहुत भी लिखोगे तो आपको गूगल के पहले पेज पे नहीं तो दूसरे पे तो मिल ही जाएगी, ठीक है। दूसरे तक शायद ही जाना पड़े आप लोगों को। अब हम यहाँ पर जल्दी से क्या करेंगे, टाइम बचाते हुए फाइलज़िला को इंस्टॉल करेंगे। और जितनी देर में ये इंस्टॉल होगा उतनी देर में आप मेरी बातें सुनना। तो फाइलज़िला इंस्टॉल लिख देना आप, इंस्टॉलर लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो भी आप लिखो आपको ये FilezIlla project dot O R G जो है वो खुल के मिल जाएगा। हम इस पर क्लिक करेंगे और आप लोग जो है यहाँ पर फाइलज़िला सर्वर इंस्टॉल मत करना, क्लाइंट इंस्टॉल करना। क्लिक करोगे फाइलज़िला क्लाइंट पर तो आप यहाँ पर फिर से क्लिक करना डाउनलोड फाइलज़िला क्लाइंट, और आप लोग फाइलज़िला ये करना डाउनलोड, ठीक है। बाकी और इन तीनों में से मत करना है। देखो पैसे भी मांगता है प्रो के, नहीं चाहिए हमको, हमें फ्री चाहिए। एक फ्री सर्विस है, बहुत बढ़िया है फ्री में, तो डाउनलोड कर लो, ठीक है। डाउनलोड जैसे ही आप लोग करोगे आप लोगों को यहाँ पर एक सेटअप डाउनलोड होके मिलेगा, आपको सेटअप को चला देना है। अब देखो यहाँ पर ये इंटरनेट स्पीड मेरी तो बहुत तेज़ है, लेकिन इनकी जो सर्विंग स्पीड है मुझे लगता है वो बहुत स्लो है, इसीलिए इतना स्लो डाउनलोड हो रहा है। तो पता नहीं ऐसा ये लोग क्यों कर रहे हैं, लेकिन ठीक है, ये जैसे ही डाउनलोड होगा मैं वापस आता हूँ। गाइस ये बहुत ज़्यादा स्लो डाउनलोड हो रहा है, तो मैंने क्या किया, दोबारा इसको डाउनलोड किया। अब देखो मुझे कितनी तेज़ स्पीड मिल रही है यहाँ पर, एक सौ दस के बी पी एस। वापस से स्लो हो गई मेरी स्पीड। तो मैं इसको कैंसिल करूँगा दोनों को। और यार इतना स्लो क्यों डाउनलोड हो रहा है, मुझे काफ़ी इरिटेशन हो रहा है यार। मेरा चालीस एम बी पी एस का कनेक्शन है और उसके बाद भी चालीस एम बी पी एस आती नहीं है, चालीस एम बी पी एस नाम का कनेक्शन है, तब भी कम से कम मैं दस एम बी पी एस से एक्सपेक्ट करूँगा ना। तो थर्टीन सेकेंड्स, चलो जल्दी हो जाओ डाउनलोड। अब यहाँ पर देखो ये स्लो हो गया, तो यार चलो ठीक है, ये जब डाउनलोड होगा मैं वापस आता हूँ। Okay so we are back. हमारा जो फाइलज़िला है वो इंस्टॉल हो चुका है। काफ़ी टाइम लग गया है इसको इंस्टॉल होने में। तो इनका सर्वर स्लो है, अगर आपका इंटरनेट जो है वो फास्ट भी है तो कभी-कभी क्या होता है कि जो सर्वर होता है रिमोट सर्वर, वो आपकी फाइल्स प्रोसेस नहीं कर पा रहा है और आपको नहीं दे पा रहा है डाउनलोडिंग के लिए। तो हमेशा तेज़ इंटरनेट का मतलब तेज़ डाउनलोड नहीं होता है। सर्वर अगर स्लो है उन लोगों का तो आप लोग कुछ नहीं कर सकते उसमें, आपकी डाउनलोड स्पीड आप कितनी भी बढ़ा लो उनकी तरफ से ही स्लो आ रही है स्पीड। एनीवेज हम लोग यहाँ पर खोलेंगे फाइलज़िला डॉट ई एक्स ई, इसको अलाउ करेंगे और अलाउ करने के बाद मैं चाहूँगा कि आप अग्री करें और इसको नेक्स्ट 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 करके इंस्टॉल कर लेना। मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर रखा है तो मैं बार बार इसको इंस्टॉल नहीं करना चाहूँगा। और ये लोडिंग डेटा बोल रहा है, मैं मुझे बोल रहा है अनइंस्टॉल करना चाहते हो क्या, नहीं मैं इसको कैंसिल करूँगा और आप लोग इसको इंस्टॉल कर लेना। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना आपको बहुत अच्छी तरह आता है। Next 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 default सब कुछ रखते हुए, और ये इंस्टॉल हो जाएगा। और एक बार ये इंस्टॉल हो गया ना तो आपको क्या करना है, आप लोगों को फाइलजिला खोलना है इस तरह से। तो ये आप लोग देख रहे हो यहाँ पर मेरा कंप्यूटर, इसके अंदर आप लोग देखो कि फाइलजिला खुल गया है, लेकिन मैं अभी किसी सर्वर पे कनेक्टेड नहीं हूँ। तो मैं एक सर्वर से कनेक्ट होने के लिए यहाँ पर होस्ट डालूंगा जो कि मेरी आईपी एड्रेस है। मैं कॉपी करता हूँ इसको और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वापस से फाइलजिला में आकर इसको पेस्ट करूँगा। यूज़र नेम में रूट डालूंगा, पासवर्ड में डालूंगा code with one two Harry, tab दबा के ट्वेंटी टू लिखूंगा यहाँ पर पोर्ट में, एस एफ टी पी का पोर्ट ट्वेंटी टू होता है इसलिए ट्वेंटी टू लिखना पड़ेगा। और उसके बाद मैं क्विक कनेक्ट दबाऊंगा। ये मुझसे पूछ रहा है कि आप लोग जो है इस सर्वर को ट्रस्ट करते हैं कि नहीं, मैं यहाँ पर लिख दूंगा I trust this host, okay कर दूंगा। और यहाँ पर देखो मैं सर्वर के अंदर आ चुका हूँ। मुझे जाना है slash var slash W W W में और स्पेसिफिकली एच टी एम एल में। तो मैंने ये पाथ पूरा डाल दिया यहाँ पर जिसमें मैं जाना चाहता हूँ और मैं एंटर मारूंगा और वो फोल्डर खुल जाएगा अगर होगा तो। तो देखो यहाँ पर एम्प्टी डायरेक्टरी है क्योंकि सब कुछ हमने डिलीट कर ही दिया था। तो हमें क्या करना है कि इसके अंदर आई डिस्कस की वेबसाइट को अब डालना है और आई डिस्कस की वेबसाइट को डालने के लिए मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसको डालूंगा, देखो कैसे। लेकिन ड्रैग एंड ड्रॉप करने से भी पहले मैं यहाँ पर क्या करना चाहूँगा कि जो मेरी आई डिस्कस की वेबसाइट है जिसको मैंने फोरम किया है, मैं क्या करूँगा इसको कॉपी करके यहीं पर पेस्ट करूँगा, इसकी एक कॉपी बना लूँगा और इसका नाम रख दूंगा फोरम होस्टेड और इसको खोल लूँगा मैं विजुअल स्टूडियो कोड में। और यहाँ पर मैं चेंजेस क्या करूँगा आप लोगों को दिखाता हूँ। मैंने इसको एक और फोल्डर बना लिया है फोरम होस्टेड और मैं यहाँ पर इसकी जो कनेक्शन फाइल्स है यानी कि D B connect dot P H P जो है उसमें मैं चेंजेस करूँगा। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सर्वर का पासवर्ड डाल दूंगा यहाँ पर code with one two Harry और इसको सेव कर दूंगा। और I think अभी इतना चेंज मैं रखता हूँ और अगर कुछ लगेगा मुझे चेंज करना है तो मैं बाद में कर दूंगा। तो मैं आता हूँ वापस इस फोल्डर में, इन सारी फाइल्स को उठाकर ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। देखो ये सारी फाइल्स उठा रहा हूँ मैं और यहाँ पर मैंने ला के छोड़ दी और ये सारी अपलोड होती जा रही हैं और हो गई सारी अपलोड। ये सारी फाइल्स यहाँ पर आ गई। बस एक बार मैं sudo service Apache two restart करूँगा, मेरा सर्वर रीस्टार्ट हो गया और मैं एल एस करूँगा तो देखो ये फाइल्स यहाँ पर भी दिखाई दे रही हैं। ठीक है, तो चलो अपनी आईपी एड्रेस को पेस्ट करते हैं वापस से। It was one three nine something, ये हाँ, और ये देखो आई डिस्कस जो है होस्ट हो चुकी है। क्या ये सारी कैटेगरीज दिखा रही है? हाँ ये सारी कैटेगरीज दिखा रही है क्योंकि हमारा डेटाबेस भी अभी काम कर रहा है। क्या पाइथन पे क्लिक करके सारे क्वेश्चंस दिखा रही है? हाँ दिखा रही है। क्या इसको हम क्लिक कर रहे हैं तो ये दिखा रही है? क्या मैं अकाउंट बना सकता हूँ? देखता हूँ अकाउंट बना सकता हूँ कि नहीं। तो मैं यहाँ पर साइन अप करूँगा, यूज़र नेम में मैं डाल दूंगा हैरी, पासवर्ड में हैरी और कंफर्म पासवर्ड में फिर से हैरी। और यहाँ पर ये कह रहा है कि this U R L was not found on the server, क्योंकि मैंने क्या किया था स्लैश फोरम स्लैश करके किया था, क्योंकि मेरा जो पहले PHpMyAdmin में, सॉरी मेरा पहले एच टी डॉक्स में फोरम नाम का फोल्डर था वो नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, तो देखो उसके लिए क्या चेंजेस करने पड़ेंगे मुझे। तो जहाँ जहाँ मैं फोरम शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने फॉर्म्स को सबमिट करने के लिए, यानी कि मैं हैंडल लॉगिन और हैंडल साइन अप में जहाँ जहाँ फोरम का इस्तेमाल कर रहा हूँ वहाँ मैं ये फोरम हटा दूंगा, वहाँ से मैं सिर्फ स्लैश रखूँगा और सेव किया मैंने क्योंकि मेरे सर्वर के रूट में index dot P H P है, ठीक है। क्या कहीं और फोरम है? नहीं है। यहाँ क्या कहीं और फोरम है? नहीं है। एक्चुअली है, लेकिन मैंने हटा दिया है अभी। क्या यहाँ फोरम है? नहीं है। क्या यहाँ फोरम है? यहाँ पर है, लेकिन हमें इसको चाहिए। सेव किया इसको और वापस से मैं क्या करूँगा, इसको ड्रैग कर दूंगा वहीं पर और ये सारी फाइल्स को पूछेगा कि क्या आप ओवरराइट करना चाहते हो। तो मैं कहूँगा हाँ मैं ओवरराइट करना चाहता हूँ। ऑलवेज अप्लाई दिस एक्शन और apply to current queue only, ठीक है। ओके किया, सारी फाइल्स अपलोड हो गई। सर्वर रीस्टार्ट कर लेना चाहिए, वैसे कभी-कभी बिना रीस्टार्ट करे भी काम हो जाता है, बट इट्स बेटर कि आप सर्वर को रीस्टार्ट कर लो, आपके सारे चेंजेस जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर मेरी ये रही पी एच पी वेबसाइट। मैं वापस से होम पे आता हूँ इसके और एक अकाउंट के लिए साइन अप करता हूँ और अकाउंट का नाम मैं रखूँगा जोकर। कहता है जोकर, जोकर के नाम से मैंने अकाउंट बनाया और वापस से मुझे परेशानी देखनी पड़ी। तो ये क्या परेशानी है, फोरम कहीं और वापस से मैंने यूज़ किया हुआ है, देखता हूँ कहाँ किया हुआ है। तो ये सारी ट्रबल शूटिंग आपको करनी पड़ेगी। लगता है मैंने किया हुआ है कहीं हेडर या फुटर में, जहाँ पर मैं आ, इस फॉर्म को सबमिट करा रहा हूँ। तो ये देखो यहाँ पर किया हुआ है मैंने स्लैश फोरम, एच एफ को मुझे स्लैश करना है ना कि स्लैश फोरम। और आई थिंक इसमें और भी जगह पर मैंने फोरम यूज़ किया होगा। डी बी कनेक्ट में नहीं है, फुटर में भी नहीं है, हैंडल लॉगिन तो हमने देख ही लिया, साइन अप भी देख ही लिया, हेडर भी चेक कर लिया, लॉगिन मोडाल में देखो स्लैश फोरम पे सबमिट कर रहा है फॉर्म, लेकिन करना चाहिए इसे स्लैश पार्शियल में। साइन अप मोडाल में भी वही प्रॉब्लम मुझे देखने को मिल रही है। सारी जगह जहाँ जहाँ स्लैश फोरम था वहाँ स्लैश कर दिया, क्योंकि हमारा जो जैम बना हुआ था वो स्लैश फोरम के बाद हमारी वेबसाइट थी। अब हमारी डायरेक्टली वहीं पर रूट पे सर्वर के वेबसाइट है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको सेव नहीं किया, सेव कर लेता हूँ इन सबको और वापस से मैं इसको ड्रैग करूँगा। ओके, तो ये पूछ रहा है कि क्या आप ओवरराइट करना चाहते हो, मैंने कहा हाँ। फिर से मैंने अपने सर्वर को रीस्टार्ट किया और यहाँ पर शायद जोकर के नाम से अकाउंट बन गया होगा, if I am not wrong, क्योंकि जोकर जोकर किया तो देखो ये अकाउंट बन गया और नहीं बना actually account, save password never. यहाँ पर प्रॉब्लम आ गई है, मैं जोकर के नाम से फिर से बनाता हूँ अकाउंट को, J O K E R J O K E R J O K E R, ठीक है। तो हाँ बन गया, you can now log in. Save कर देता हूँ जोकर जोकर को और यहाँ पर जोकर, उप्स मैंने गलती से क्लोज कर दिया, सबमिट। तो देखो वेलकम जोकर, यहाँ पर मैं जोकर के नाम से लॉगिन हो चुका हूँ। और मुझे जोकर मत बोलना आप लोग, मैंने सिर्फ एक यूज़र नेम चुना है, कहीं आप हैरी भाई जोकर है लिखना चालू कर दो कमेंट में। आ, वैसे हैरी भाई जोकर नहीं है लिखोगे तो अच्छा लगेगा, हैशटैग लिख देना कि हैशटैग हैरी भाई जोकर नहीं है, ठीक है, लिख देना अगर हो सके तो। अब यहाँ पर देखो इसको कमेंट को चेक करते हैं, मैं हूँ एक जोकर जो इस फोरम में हंसाने आया हूँ, ठीक है। तो लोग मतलब अपनी टेंशन लेके आते हैं इस फोरम में और मतलब काफ़ी परेशान होते हैं, तो ये जोकर क्या करता है, उनको हंसाता है, जोक्स डालता है फोरम में, स्पैमिंग करता है जोक्स की <laughs> जो कि बहुत अजीब सी बात है। मैं एक जोकर हूँ कौन सा जोक सुनाऊं, परेशान हूँ, ठीक है। सबमिट किया, देखो इसका आ गया यहाँ पर मैं एक जोकर हूँ। अब लोग आ सकते हैं, अकाउंट बना सकते हैं। कुछ मत कर भाई तू, पोस्ट कमेंट, तो देखो पोस्टेड बाय जोकर, ठीक है। तो जोकर ने खुद ही कह दिया कुछ मत कर भाई तू। कॉन्टैक्ट फॉर्म है, ये मैंने आपको बनाने के लिए दिया था, बट ठीक है मैंने नहीं बनाया, आप लोग बना लेना। अबाउट पेज भी मैंने आपको बनाने को दिया था, और बाकी सारी कैटेगरीज यहाँ पर जो है वो दिख रही हैं। I think we are good with this. I discuss forum हो गया होस्ट। अब यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को खटक रही होगी बस कि ये आईपी क्यों दिख रही है, डोमेन क्यों नहीं दिख रहा है। तो डोमेन दिखाना जो है बहुत सिंपल है। आप लोगों को क्या करना है, अपने डोमेन नेम को एक आईपी एड्रेस से पॉइंट कराना है, ठीक है। तो आप लिखो how to set a record in GoDaddy. जैसे गोडैडी में आपकी होस्टिंग है तो आप ए रिकॉर्ड ऐड करोगे, ए रिकॉर्ड आप ऐड करोगे, देखो ये बता रहे हैं मैनेज डीएनएस में जाना है आपको, और यहाँ पर ये जो ए रिकॉर्ड है, ए रिकॉर्ड ऑलरेडी होता है, वैल्यू में एट द रेट होता है। आपको क्या करना है उस वैल्यू में, देखो ये जी आई एफ से भी बता रहे हैं, ए रिकॉर्ड सेलेक्ट करना है और यहाँ पर होस्ट नेम डाल देना, आईपी एड्रेस, ठीक है। देखो यहाँ पर host name at the rate है और आईपी एड्रेस पॉइंट्स टू में आता है, हाँ, और आपको सेव कर देना और आपका जो है चेंज हो जाएगा वो। और आपकी जो है वेबसाइट जब आप डालेंगे, जैसे आप आई डिस्कस डॉट कॉम डालेंगे तो आपका इस तरह से खुल के आएगा। तो वो एकदम एक्सट्रीमली सिंपल है, ठीक है। आपको गोडैडी से खरीदना है, अब यार मैं खरीद नहीं सकता, मेरे पास उतने पैसे नहीं है, हर बार मैं डोमेन खरीद के आपको नहीं दिखा सकता। मैंने लास्ट टाइम आपको खरीद के दिखाया था, if I am not wrong, coding thunder का मैंने खरीद के दिखाया था आपको Flask की सीरीज़ में, और मैंने एक और डोमेन खरीदा था। तो हर बार मैं डोमेन खरीद के आपको नहीं दिखा सकता यार, सॉरी। लेकिन आप लोग यार अपना एक डोमेन खरीद लो अगर आपके पास पैसे हैं तो, वरना नहीं भी खरीदोगे तो चलेगा, आप ऐसे ही इसको यूज़ कर सकते हो। तो आपको आना चाहिए बेसिकली, ये है मतलब मेरे कहने का। अगर आप अपनी पोर्टफोलियो वेबसाइट वगैरह बनाना चाहते हो तो ख़रीद भी सकते हो यार, मतलब डिपेंड करता है आपके ऊपर। आप स्टूडेंट हो, फाइनेंशियली नहीं है पैसे आपके पास उतने, तो कोई बात नहीं, मत खरीदो, ऐसे ही चला लो उसको। आपकी होस्ट तो हो ही गई है ना, ये आपका सर्वर यहाँ पर PHpMyAdmin आ गया है, ये आपका भी रिलोड करोगे तो यहाँ पर आई डिस्कस आएगी। देखो लॉग आउट करोगे तो लॉग आउट भी हो जाओगे। अच्छा लॉग आउट में भी दिक्कत आ रही है, देखो लॉग आउट फाइल में भी एक दिक्कत है। तो ये सारी दिक्कत आपको टेस्ट करनी पड़ेगी। देखो यहाँ पर स्लैश फोरम की जगह स्लैश करना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सिर्फ लॉगआउट वाली फाइल को चेंज करता, लेकिन ठीक है सारी कर देता हूँ चेंज, फ़र्क नहीं पड़ता कुछ, हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं रिलोड करूँगा अगर इसको, तो लॉगआउट तो हो ही गया हूँ मैं, लेकिन अगर मैं जोकर से वापस लॉगिन करूँगा और अब लॉगआउट करूँगा तो देखो मैं लॉगआउट हो चुका हूँ, ठीक है। व्यू थ्रेड्स बढ़िया यार, मतलब काफ़ी सही है और सही चल रहा है यार हमारा सिस्टम अभी यहाँ पर। और आई होप कि मज़े कर रहे होगे आप लोग। You are not logged in, log in होते हम अगर तो हमको दिखाता पोस्ट कमेंट करने का फीचर भी, और कैटेगरीज और ऐड करोगे तो वो यहाँ पर आएंगी। टॉप फाइव या टॉप थ्री जो भी हमने सेलेक्ट की थी वो आएंगी। आई होप कि आप लोग सेटिस्फाइड हो यहाँ पर और आपको काफ़ी अच्छा लगा ये जो आई डिस्कस है। हमने होस्टिंग तक इसको देख लिया है और अभी ऑफिशियली जो है हमने ये वेबसाइट जो है वो होस्ट कर ली है।
सो, मैं एक काम करूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को सारी रिसोर्सेज दे दूंगा, ये सब कलेक्ट करके with my DigitalOcean referral link. अगर आप लोगों को नहीं मिला अभी तक, आपने DigitalOcean नहीं लिया है, अगर लेना चाहते हो तो ले लेना, नहीं तो अगर आप लोग जो है नहीं लेना चाहते हो तो भी ठीक है, आप लोग लोकल होस्ट में ही कर सकते हो। बट आपको क्योंकि सौ डॉलर मिलते हैं क्रेडिट कार्ड ऐड करके, बट बहुत ध्यान से ये सब काम करने चाहिए। कभी भी अपना आप क्रेडिट कार्ड ऐड कर रहे हो कहीं पर भी, सिर्फ यहीं पर नहीं, बहुत सोच समझ के ऐड करना, कब हटाना है देख लेना। बट ऐसा कुछ होता नहीं है, मेरे साथ कभी ऐसा फ्रॉड किसी कंपनी ने नहीं किया कि मेरे क्रेडिट कार्ड से फालतू पैसे काट लिए। आजकल जो है बिल्कुल भी ऐसे फ्रॉड नहीं होते, मेरे साथ तो एटलीस्ट नहीं हुआ यार, ठीक है। तो बस ये कहूँगा कि ध्यान रखो आप लोग, आपके साथ भी नहीं होगा, ठीक है। आई होप कि आप लोग जो है एंजॉय कर रहे होंगे इस ट्यूटोरियल सीरीज़ को और आप लोगों को काफ़ी मज़ा भी आ रहा होगा। यहाँ पर अभी अपनी आई डिस्कस को होस्टेड देखता हुए आपको कैसा लग रहा है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मैं सारे लिंक्स क्या करूँगा कलेक्ट करके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और पुराने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हो सके तो डाल दूंगा। बट अगर मैं नहीं भी डालूँ ना तो यार आप लोग को मैंने बता दिया है कैसे कहाँ पर आपको जाना है। और ये playlist अभी तक एक्सेस अभी भी नहीं करी है किसी ने, तो मैं मतलब क्या बोलूँ, अगर आप हो सकता है डायरेक्टली इस वीडियो पे आ गए होगे तो ये playlist का पार्ट है, यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके इसको सेव कर लेना। और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.